सद्गुरू, आपने बताया है कि कैसे एक बीच को अपनी सुरक्षा खो देने के दर्ज से गुजरना पड़ता है? माफ कीजिए, बीच को किस चीज से गुजरना पड़ता है? अपनी सुरक्षा खोने के डर से, अपना कवच खोने के डर से, तो वो अपना कवच कैसे उता रहे हैं, ताकि उसमें अंकुर फूट सके, जब तक अंकुर फूटता है, तब तक क्या सादुकों को अपना जीवन बहुती नाजुक और आघात योग्य बन कर बिताना पड़ता है, क्या ये उनके साद बहुत कटोरता नहीं है, बीज, अपना कवच उतार कर, अपनी सुरक्षा नहीं खो रहा, उसकी सुरक्षा सिर्फ अंकुरित होने, बढ़ने और विस्तार पाने में है, यही एक मात्र सुरक्षा है, शायद आप ये नहीं जानते होंगे, आप जानते ही होंगे, पर फिर भी, धर्ती की कोई आबादी, जितना अधिक असुरक्षित महसूस करती है, उतना ही अधिक वो बच्चे पैदा करते हैं, क्या आप जानते हैं, दुनिया के गरीब समाज ह हमेशा ज्यादा बच्चे पैदा करते हैं, दुनिया के अमीर समाजों के मुकाबले, क्यूंकि उनके अस्तित्व के लिए एक तरह की असुरक्षा है, तो सुरक्षा एक बीज बनकर रहने में नहीं हैं, सुरक्षा अंकुरित होने, बढ़ने और विस्तार पाने में हैं, तो आप कवच उतार कर, या बदलाव के प्रती उपलब्द होकर, अपनी सुरक्षा नहीं खो रहे, एक आदमी ने अपने दोस से कहा, बहुत समय पहले मैं अपाहिश था, उसके दोस ने पूछा आपकी समस्या क्या थी, अपाहिश से आपका क्या मतलब है, जब मैं एक साल का था, तब तक मैं अपाहिश था, मैं रिंगता था, आपका बच्पन, या उससे भी पहले का समय एक बीज होने की तरह है, अगर आप अंकुरित होकर विकास नहीं करते तो क्या आप ज्यादा सुरक्षित होते? आप अपाहिज होते मैं जानता हूँ कि इन दिनों ये फैशन हो गया है लोग दावा करते हैं कि मैं एक बच्चे की तरह हूँ तथा कतित आध्यात्मेक लोग भी कह रहे हैं मैं एक बच्चे की तरह हूँ अगर आप कहें मैं एक बच्चा हूँ तो ये मत समझें की ये कोई गर्व की बात है खुद को एक बच्चा कहकर आप कह रहे हैं की मैं विक्सित नहीं हुआ मान लीजे आपका शरीर आपका शरीर बढ़ चुका है तो हम उसका उधारन नहीं ले सकते मान लीजे आपका मन तीन साल की उम्र पर अठक गया आप तब जैसे थे ये वैसा ही रहा सिर्फ आपका शरीर वैसे बढ़ गया जैसा वो अभी है तो हम आपको क्या कहेंगे आधियात्मिक? तो अटक जाने में सुरक्षा नहीं है एक बीज सिर्फ कुछ समय के लिए महत्वपूर्ण होता है पर बीज एक ठैराव है बीज जीवन है ये जीवन बन सकता है इसका बहुत महत्व है लेकिन ये एक ठैराव है अगर आप किसी भी चीज को ठैराव में रखेंगे तो आप हर हाल में उसे खो देंगे सिर्फ एक ही सुरक्षा है उसे विक्सित करना सिर्फ एक ही सुरक्षा है उसे अंकुरित और सम्रिध वनाना चाहे वो आपका शरीर हो आपका मन या आपका जीवन सुरक्षा सिर्फ उनसे कुछ करने में है ना कि उन्हें बचाने की कोशिश में ऐसा अपने शरीर के साथ करके देखिए आप में से कई लोग कोशिश कर चुके हैं क्योंकि आप लंबा जीवन जीना चाहते हैं तो कल से सबसे अच्छा भोजन खाईए और शरीर का इस्तिमाल मत कीजिए अगर आप चाहें तो हम आपको एक ताबूत दे सकते हैं क्योंकि आपको वैसे भी उसकी जल्द ही जरूत पड़ेगी उसे बचाने की कोशिश कीजिए बचाने की कोशिश में कोई सुरक्षा नहीं है जीवन ऐसे नहीं बना है उसे बचाने का एक ही तरीका है उसका इस्तिमाल करना तो एक बीज सिर्फ एक ही तरीके से सुरक्षित रह सकता है कि वो अंकुरित होकर एक पौधा और फिर एक पेड़ बन जाए सिर्फ यही तरीका है जिसमें एक बीज सुरक्षित है अटक जाने में कोई सुरक्षा नहीं है लेकिन आपका मन अलग बात बोलेगा आपका मन हमेशा कहेगा एक बीज सुरक्षित है क्योंकि वो आम तोर पर एक सक्त कवच में होता है वो ज्यादा ठोस और सुरक्षित रहने की योग्य लगता है, पौधा खुले में होता है, उसे नुक्सान पहुंच सकता है, कोई भी उस पर पैर रख सकता है, कोई जानवर उसे खा सकता है, लेकिन जीवन ऐसे नहीं चलता. एक छोटा बच्चा एक दिन घर आकर बोला, पापा मैं आपको अच्छी ख़बर देना चाहता हूँ, पेदा बोले वो अच्छी ख़बर क्या है, उसने बोला, आपको पता है मैं गणित की परीक्षा में बैठा, उन्होंने कहा हाँ, क्या हुआ? आपने कहा था, अगर मैं गणे टेस्ट में पास हो जाओ, तो आप मुझे दो हजार रुपए देंगे, तो अच्छी ख़बर ये है, कि आपके दो हजार बच गए, ये सुरक्षा नहीं है.